वाकई जब एक टेंकर ड्राइवर ऑक्सिजन लेकर अस्पिताल कोहते हैं तो इस्वर के भेजे गए दूथ ही लगते हैं हम समझ सकते हैं कि ये काम कितनी जिम्मेदारिक होता है और इसमें कितना मानसिक दभाव भी होता है साथों चुनवती के इसी समय में ऑक्सिजन के ट्रांस्पोर्टेशन को आसान करने के लिए भारतिये रेल भी आगे आई हैं oxygen express oxygen rail ने सड़क पर चलने वाले oxygen tanker से कहीं जधा तेजी से कहीं जधा मातरा में oxygen देश के कोने कोने में पहुंचाई माता औ भेनों को ये सुनकर गर्व होगा कि एक oxygen express तो पूरी तरह मैलाएं ही चला रही है देश की हर नारी को इस बात का गर्व होगा इतना ही नहीं हर हिंदुस्तानी को गर्व होगा मैंने Oxygen Express की एक लोको पाइलट शीरिशा गजनी जी को मन की बात में आमंत्रित किया है शीरिशा जी नमस्ते मस्ते से कैसे इसे मैं बहुत ठीक हूँ शीरिशा जी मैंने सुना है कि आप तो रेलवे पाइलोट के रुप में काम कर रही है और मुझे बताया गया कि आपकी पूरी महिलाओं की टोली यह Oxygen Express को चला रही है शीरिशा जी आप बहुत ही शांदार काम कर रही है कोरोना काल में आपकी तरह अनेक महिलाओं ने आगे आकर कोरोना से लड़ने में देश को ताकत दी है आप भी नारी शक्ती का एक बहुत बड़ा उदाँ है लेकिन देश जानना चाहेगा मैं जानना चाहता हूँ कि आपको यह motivation कहां से मिलता है मुझको motivation मेरा father mother भी है मेरा father government employee है actually I am having two elder sisters we are three members ladies only but my father giving very increase to work my foster sister doing government job in bank work and I am settled in railway my parents only increase in me आचा सिरेशा जी आपने सामान्य दिनों में भी railway को अपनी सेवाय जी है train को स्वाभाविक चला है लेकिन जब यह एक तरफ oxygen की इतनी मांग और जब आप oxygen को लेके जा रही है तो थोड़ा जिम्मेदारी भरा काम होगा थोड़ी और जिम्मेबारी होगी सामान्य गूर्स को ले जाना अलग बात है oxygen तो बहुत भी delicate भी होती है चीजें तो क्या अरुभाव आता था मैं happily feel किया यह काम करने के लिए आपको बहुत बढ़ाई देता हूं और आपके पिता जी माता जी को विशेर सुदे पढ़ाम करता हूं जिन्होंने तीनों बेटियों को इतनी प्रणा दी और उनको इतना आगे बढ़ाया और इस प्रकार का होसला दिया है और मैं समय तो ऐसे माबाप को भी प्रणाम और आप सभी बेहनों को भी प्रणाम जिन्हों ने इस प्रकार से देश की सेवा भी की और जज़बा भी दिखाया है। बहुत बहुत धन्यवाद शिरिशाजी। जल, थल, नब, तीनों मारगों से काम कर रहा है। एक और खाली टेंकर्स को एरफोर्स के विमानों द्वारा ऑक्सिजन प्लांट तक पहुचाने का काम हो रहा है। दूसरी और नए ऑक्सिजन प्लांट बनाने का काम भी पूरा किया जा रहा है। साथ ही विदेशों से ऑक्स oxygen, oxygen concentrators और cryogenic tankers भी देश में लाए जा रहे हैं इसलिए इसमें नेवी भी लगी एरफोर्स भी लगी आर्मी भी लगी और DRDO जैसी हमारी समस्थाय भी जूटी हैं हमारे कितने ही वैज्याजिक इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स और टेक्निशन भी यूद्धस्तर प्रकाम कर र प्रकाम कर जादा हां